Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. जून 2023 तक हम 93 यानी तिरानवे बटरफ्लाइज रिलीज़ कर चुके थे और अब सितंबर 2023 तक हमने 42 और बटरफ्लाई रिलीज़ की हैं। टोटल हमारी 135 यानी 135 बटरफ्लाइज रिलीज़ हो चुकी हैं, उनको आज़ाद किया है हमने, जिसमें lime butterfly, common Mormon butterfly, plain tiger यानी अफ्रीकन Monarch Butterfly और इस बार हमने पांच लेमन पेंजी भी रिलीज़ की हैं, जो कि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। और एक मॉथ को भी हमने सेव किया था, जिसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आज हम आपसे शेयर करेंगे, अगर आप बटरफ्लाई सेव करते हैं यानी उनका जो कैटरपिलर होता है, प्यूपा होता है, उनको सेव करते हैं तो आपको क्या सावधानियां रखनी चाहिए, यानी डू और डोंट आपसे शेयर करेंगे बटरफ्लाई सेव करने को लेकर। सबसे पहले जो आप कैटरपिलर्स को सेव करने के लिए बॉक्स ले रहे हैं वो बंद नहीं होना चाहिए, उसमें एयर पास होती रहनी चाहिए और वो छोटा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब प्यूपा में से बटरफ्लाई निकलती है तो उसको थोड़ा स्पेस चाहिए, इसीलिए थोड़ा बड़ा बॉक्स रखें। और अगर छोटा बॉक्स रहेगा तो टेम्परेचर हाई होने पर प्रॉब्लम होगी, इसीलिए थोड़ा बड़ा बॉक्स रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है। और जो बॉक्स ले रहे हैं वो आप शू बॉक्स ले सकते हैं या शॉपिंग में जितने भी कार्डबोर्ड बॉक्स होते हैं वो आप ले सकते हैं। वो खुले हुए होने चाहिए और उसको ऊपर से आप नेट से कवर कर सकते हैं, जिससे वेंटिलेशन रहेगा और एयर पास होती रहेगी, तो जो कैटरपिलर्स हैं, बटरफ्लाइज, प्यूपा, इनको कोई परेशानी नहीं होगी। तो इस बात का ध्यान रखिए। और जो नेट से कवर कर रहे हैं उस नेट को टाइटली बांधिए थोड़ा, क्योंकि अगर जो कैटरपिलर है यानी जो कीड़ा है अगर वो निकल कर भाग गया तो एक तो उसको पत्तियां नहीं मिलेंगी तो वो वैसे भी मर जाएगा, या उसको कोई छिपकली खा लेगी तो वो वैसे भी मर जाएगा। बॉक्स जो है वो कार्डबोर्ड का इसीलिए लें क्योंकि जो आप प्लास्टिक का या कांच का बॉक्स लेते हैं या जार लेते हैं तो उसमें एक परेशानी होती है, जब प्यूपा से तितली निकलती है तब उसको अपने पंख नीचे की तरफ लटकाने होते हैं और इसी वजह से वो बॉक्स की दीवार पर चढ़ जाती है और उसको पंख नीचे की तरफ लटकाने रहते हैं। अगर वो चिकनी सतह से नीचे गिर गई, मान लीजिए कांच का या प्लास्टिक का जार हुआ और वो उस पर से गिर गई तो वो उठ नहीं पाएगी, जिसकी वजह से उसके पंख नहीं खुल पाएंगे, वो उल्टी हो जाएगी इसी कारण। तो वो आप कोशिश कीजिए कि कार्डबोर्ड का बॉक्स होगा तो ज़्यादा अच्छा है, थोड़ा खुरदरा रहता है जब सरफेस तो उसको चलने में प्रॉब्लम नहीं होती है। तितली से प्यूपा बनते समय या प्यूपा में से तितली को निकलते समय बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें, क्योंकि इस प्रोसेस के दौरान अगर आपने उसको डिस्टर्ब किया तो तितली बेकार हो सकती है। इसीलिए जब कैटरपिलर से प्यूपा बन रहा है या प्यूपा में से तितली निकल रही है उसको बिल्कुल डिस्टर्ब ना करें। ताज़ी पत्तियां समय समय पर देते रहें, क्योंकि पत्तियां ना मिलने पर या सूखी पत्तियां मिलने पर उनके शरीर में भी विकार हो सकते हैं। मान लीजिए वो कैटरपिलर प्यूपा में बदल गया, लेकिन प्यूपा से जो तितली निकलेगी उसमें कमियां रह जाती हैं। कभी-कभी पंख बेकार हो सकते हैं, एक पंख की कमी या दो पंख की कमी हो सकती है, तो शरीर में विकार हो सकता है। इसीलिए खाने की कमी ना होने दें, ताज़ी पत्तियां टाइम टू टाइम आप रखते रहें। साफ सफाई का ध्यान रखें, उनका जो वेस्ट होता है, जितना भी पॉटी वगैरह है या सूखी पत्तियाँ हैं, उनको हटाते रहें।
अगर आप प्यूपा सेव करते हैं, मान लीजिए प्लांट से आपने प्यूपा उठाया है या किसी वजह से प्यूपा अपनी टहनी से गिर गया है तो उसको भी ठीक करने का तरीका है, उस पर उसको टहनी पर लगा दिया जाता है, जो कि वीडियो नंबर 1472 में हमने आपसे शेयर किया है। बहुत सावधानी से करना होता है। चौदह सौ बहत्तर नंबर वीडियो में आप चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। नेक्स्ट पॉइंट है, जब कैटरपिलर से प्यूपा बनता है तो किसी प्यूपा का कलर हरा होता है, किसी प्यूपा का कलर क्रीम या ब्राउन होता है। तो ये प्राकृतिक है, नॉर्मल है, इसको लेकर परेशान ना हो। नेक्स्ट पॉइंट है, बारिश में पेड़ पौधों पर जो कैटरपिलर्स होते हैं या जो प्यूपा पौधों पर ही बन जाता है बाहर पेड़ों पर, तो क्या वो धूप या बारिश से ख़राब हो सकता है? तो ऐसा नहीं है, धूप बारिश से ख़राब नहीं होते हैं, ये नेचुरल प्रोसेस है, ये पेड़ पौधों पर ही रहते हैं, प्यूपा बनाते हैं, तो बारिश और धूप का इन पर कोई खास असर नहीं पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि कितना समय लगता है। अंडे से तितली बनने का सफ़र 25 से 35 दिन का हो सकता है और ये तितली की प्रजाति पर भी डिपेंड करता है। कोई तितली जल्दी बन जाती है, कोई तितली थोड़ा लेट बनती है, तो थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए, वेट करना चाहिए। इस दौरान अंडे से कीड़ा यानी कैटरपिलर बनने का जो टाइम है वो तीन से चार दिन का हो सकता है और कैटरपिलर से प्यूपा बनने का टाइम पाँच से सात से दस दिन का हो सकता है और प्यूपा से तितली बनने का जो सफ़र है वो भी पाँच से सात दिन या दस दिन तक का हो सकता है, इसीलिए धैर्य रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, प्यूपा को बार बार ना डिस्टर्ब करें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है उसमें अंदर प्रोसेस चल रही होती है, आपने उसको डिस्टर्ब कर दिया तो वो प्रोसेस रुक सकती है और प्यूपा काला पड़ जाएगा और वो बेकार हो जाएगा। इसीलिए कैटरपिलर से प्यूपा बनते समय या प्यूपा से तितली निकलते समय या प्यूपा को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, प्यूपा से तितली मोस्टली दिन में निकलती है। प्यूपा से निकलते समय उसको ना डिस्टर्ब करें, ना हिलाएं, ना पकड़ें और ना उसको हेल्प करें, क्योंकि अगर आपने ऐसा किया तो वो अपने पंख नहीं खोल पाएगी और जब पंख नहीं खुलेंगे तो वो उड़ नहीं सकेगी और फिर एक या दो दिन में वो मर सकती है भूख की वजह से। इसीलिए उसकी हेल्प करने की कोशिश ना करें, प्यूपा से अपने आप ही उसको निकलने दें। नेक्स्ट पॉइंट है, प्यूपा से निकलने के बाद तितली दो से चार घंटे या पाँच घंटे रेस्ट करती है, तो उसको आराम करने दें, उसको डिस्टर्ब ना करें और कुछ घंटों के बाद ही उसको खुले आसमान में आज़ाद करें। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर रात में प्यूपा से तितली निकले तो क्या करें, तो इस पर हमने वीडियो भी शेयर की हुई है, आप चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। रात में उसको डिस्टर्ब ना करें, ऐसे ही रहने दें और सुबह आप उसको आज़ाद कर सकते हैं, क्योंकि रात में तितलियां उड़ती नहीं हैं, वो पेड़ों की पत्तियों में छुपकर बैठ जाती हैं, क्योंकि रात में जो शिकारी होते हैं, जो पंछी होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, उनको खा सकते हैं, इसीलिए रात में वो छुप कर रहती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर प्यूपा से निकलने के बहुत देर बाद भी तितली नहीं उड़ पा रही है, लगभग पाँच छः घंटे से ज़्यादा हो गए हैं वो नहीं उड़ पा रही है, या पंख टूटा हुआ है या पंख बना ही नहीं है, या आपको कोई ऐसी तितली मिले जिनका पंख है ही नहीं, टूट गया या एक्सीडेंट में बेकार हो गया, तो उसको आप हेल्प कीजिए। उसके लिए आप एक स्पॉन्ज लीजिए। अगर आपके पास स्पॉन्ज नहीं है, किसी भी फर्नीचर शॉप से जहाँ सोफ़ा वगैरह बनता है वहाँ पर आपको वो स्पॉन्ज मिल जाएगा। सोफ़े की गद्दी उनसे ही बनती है, उसको आप किसी रस से भर दीजिए, चाहे गन्ने का रस हो, चाहे फलों का रस हो और चाहे मीठा रस हो। तो उस तितली को उस स्पॉन्ज पर बैठा दीजिए, जिसकी वजह से वो रस पी लेगी, क्योंकि अगर वो उड़ नहीं सकेगी तो वो फिर भूखी ही मर जाएगी। तो ऐसे में कम से कम दो तीन दिन तो वो ज़िंदा रह ही सकती है, आप उसकी हेल्प कर सकते हैं। जिस तितली का कैटरपिलर आपने जिस पेड़ से सेव किया है वो उसी की पत्तियाँ खाएगा, क्योंकि तितली अपने अंडे उसी पौधे की पत्ती पर देती है जो उसका होस्ट plant होता है, उसका कैटरपिलर वही पत्तियाँ खाता है। कभी अगर समझ में ना आए, कोई कैटरपिलर पत्ती ना खा रहा हो, आपको पता भी ना हो कि ये कौन सी पत्तियाँ खाएगा, तो आप अलग-अलग पौधों की पत्तियाँ उसके पास रख सकते हैं। हर तितली का तो नहीं, लेकिन कुछ ऐसे मॉथ के कैटरपिलर्स होते हैं जो दूसरी दूसरी पत्तियां भी खा लेते हैं, लेकिन तितलियों के जो कैटरपिलर्स होते हैं वो मोस्टली अपने होस्ट plant की ही पत्तियां खाते हैं। तितलियों को ज़बरदस्ती पकड़ने की कोशिश ना करें, उनके पंख टूट सकते हैं, उनको रिलीज़ करने के लिए भी पूरा नेट खोल सकते हैं आप, उस तरह से वो उड़ जाएंगी। हमारा एक्सपीरियंस है, इसीलिए आपने किसी किसी वीडियो में देखा होगा हमने उनको पकड़कर रिलीज़ किया है, तो ऐसा करने की कोशिश बिल्कुल ना करें। कैटरपिलर्स को सेव करते समय छोटे कैटरपिलर्स अलग, बड़े कैटरपिलर्स अलग और जो मोटे हो गए हैं प्यूपा में बनने वाले हैं उनको अलग रखें, तो इससे डिस्टर्बेंस नहीं होगा। नेट के दुपट्टे से इस तरह का घर आप बना सकते हैं, ये हम किसी और वीडियो में आपको बताएंगे। कैटरपिलर्स को बचाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि चिड़िया, गिरगिट, बंदर, छिपकली, इनसे कैटरपिलर्स की जान को खतरा रहता है, इसीलिए। और तितलियों का होना ज़रूरी है क्योंकि तितलियां पॉलिनेटर्स हैं, पॉलिनेशन नहीं होगा तो फलों पर फल और सब्जियों पर सब्जियां नहीं आ पाएंगी, इसीलिए इनका प्रकृति में बहुत बड़ा योगदान है। और कैटरपिलर्स की बॉडी में कुछ फ्लाइज अंडे भी दे देती हैं, जो कि वीडियो नंबर 1313 यानी 1313 में शेयर किया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए, कोई क्वेरी हो तो पूछिएगा। Thank you.